हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी को गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त केशव मित्तल, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके ही अपने यूट्यूब चैनल GM Classes में। दोस्तों, हम आज से APTITUDE OF GATE स्टार्ट करने जा रहे हैं। यह हमारी APTITUDE की पहली क्लास है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, APTITUDE के GATE में 10 क्वेश्चंस आते हैं जो कि 15 मार्क्स के होते हैं। मैं आपको इन सभी को कवर कराऊंगा और आपको सिखाऊंगा कि आप कम से कम समय में इन 15 नंबर को कैसे पा सकते हैं। यदि आप मेरे तरीके से चले तो आपके ये 15 नंबर कंफर्म होंगे, वो भी कम से कम समय में। चलिए दोस्तों, आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। हमारी आज की पहली क्लास है direction sense test. यह ऐसा टॉपिक है, यदि आप मेरे तरीके से चले तो आपको आंसर लाने में उतना ही टाइम लगेगा जितना टाइम आप क्वेश्चन पढ़ने में लगेंगे। हमारा कॉन्सेप्ट नंबर 1 है, आप यहाँ देख पा रहे हैं direction डायग्राम बना हुआ है। आप जानते हैं ये पूरा 90 डिग्री होता है। यदि मैं इसकी बात करूं तो ये कितना एंगल होगा, ये होगा 45 डिग्री। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा इसका यहाँ पे क्या रोल है। आपको इतना काम करना है कि आपको कुछ डिग्रियाँ याद करनी है कि यदि 45 डिग्री बात करेगा तो कितनी साइकिल पर चलेगा 45। यदि मैं 2 टाइम्स करूं तो 90 डिग्री आएगा, 3 टाइम्स करूं तो 135 डिग्री आएगा, 4 टाइम्स करूं तो 180 डिग्री, 5 टाइम्स करने पे 225 और 6 टाइम करने से 270, 7 टाइम करने से 315 और 8 टाइम करने से 360 डिग्री। अब भाई इनका यहाँ पे क्या यूज़ है 2 3, आपको यहाँ पे क्या याद करना होगा। यदि वो आपसे 90 डिग्री बोलेगा तो आपको ये ध्यान रखना होगा कि 45 की साइकिल वो कितनी बार घूमेगा। 90 डिग्री में 45 की साइकिल कितनी बार घूमेगा, 2 बार घूमेगा। यदि वो 225 डिग्री बोलता है तो 225 डिग्री में 45 की साइकिल वो कितनी बार घूमेगा, पाँच बार घूमेगा। इसका मतलब क्या है? वो आपसे क्या बोलेगा? वो आपसे बोलेगा भैया कि नॉर्थ में है वो, उसके बाद 225 डिग्री क्लॉकवाइज घूम गया, 225 डिग्री क्लॉकवाइज घूम गया, मतलब 45 की कितनी साइकिल घूमा? पाँच बार। आपको क्या करना है? एक दो तीन चार पाँच, आप सीधा साउथ वेस्ट में आ जाएंगे। आपको कुछ नहीं करना है, ना चार्ट बनाना है, ना कुछ करना है, सिर्फ सीधे ही सीधे आंसर आ जाएगा। आइए क्वेश्चनों पे देखते हैं कैसे कैसे करना है। लेकिन क्वेश्चन देखने से पहले आप इनको याद कर लीजिए। 90 डिग्री बात करेगा तो 2 टाइम्स, 135 3, 180 4, 225 5 टाइम्स, 270 6 टाइम्स, 315 7 टाइम्स और 360 8 टाइम्स। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। टाइम इतना लगेगा जितनी देर में आप क्वेश्चन पढ़ेंगे। आपसे क्या कह रहा है, a man is facing south, भाई कोई आदमी है वो साउथ की तरफ फेस कर खड़ा है। He turns 135 degree in the anti clockwise direction and 180 degree in the clockwise direction. Which direction is he facing now? अब वो कौन सी direction में है? यदि आप डायग्राम से जाएंगे, एक तरीका ये है आपका कि आप ऐसे डायग्राम बनाएं, भैया इसको फिर साउथ में खड़ा करो, फिर 135 घुमाओ, फिर एंटी क्लॉकवाइज, फिर क्लॉकवाइज, ऐसे करके आप सोल्व करो। लेकिन हमको ऐसे नहीं करना, हमें टाइम बचाना है। टाइम कैसे बचेगा? आप दो चीज़ ध्यान रखिए। यदि वो एंटी क्लॉकवाइज की बात करता है तो हमें क्या नेगेटिव साइन यूज़ करना है, नेगेटिव साइन। यदि वो क्लॉकवाइज की बात करता है तो हमें पॉजिटिव साइन यूज़ करना है, पॉजिटिव साइन यूज़ करना है। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। He turns 135 degree in anti clockwise direction. 135 degree मतलब 45 का कितनी बार जाएगा? 3 टाइम्स जाएगा। और वो क्या बोल रहा है? एंटी क्लॉकवाइज direction, मतलब कि माइनस थ्री लिखिए आप यहाँ पे। उसके बाद बोल रहा है 180 degree in clockwise direction. 180 कितनी टाइम्स जाता है? 45 इंटू फोर, मतलब 4 टाइम्स 180 जाता है। वो भी कैसा? क्लॉकवाइज, मतलब कि पॉजिटिव 4 आएगा, प्लस 4। अगर हम इन दोनों को सॉल्व करें तो क्या आएगा? प्लस 1, मतलब कि हम अब एक 45 की साइकिल आगे बढ़ जाएंगे। तो आंसर क्या आएगा? इसका आंसर आएगा साउथ वेस्ट। साउथ से एक 45 डिग्री की आगे की जो साइड होगी वो होगी साउथ वेस्ट।
आइए एक बार और समझते हैं मैंने क्या करा। उसने बोला भैया साउथ में खड़ा था वो, कहाँ पे खड़ा था? साउथ में। ही टर्न्स 135 डिग्री, मतलब कि 135 को मैंने 45 की टेबल में रखा, माइनस थ्री, वन एट्टी को प्लस फोर, सोल्व करा प्लस वन आ गया। यदि मैं साउथ से एक साइकिल आगे जाऊंगा तो क्या आएगा? साउथ वेस्ट, जो कि इसका आंसर होगा, मतलब इसका बी ऑप्शन सही आंसर है। आपको यहाँ पे बस ये ध्यान रखना है, नॉर्थ से अगर मैं एक साइकिल आगे जाऊंगा नॉर्थ ईस्ट आएगा, उससे आगे ईस्ट आएगा, उससे आगे south east, south, south west, west, north west. आपको ये direction दिमाग में रखनी होंगी, फिर आपको डायग्राम बनाने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A man is facing north west, कोई आदमी है वो नॉर्थ वेस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है। He turns 90 degree in clockwise direction. आपने फर्स्ट लाइन पढ़ी, उसको यहाँ पे लिख लीजिए। क्लॉकवाइज direction मतलब कि plus two, and then 135 degree in anti clockwise direction मतलब कि माइनस थ्री। क्या आया सॉल्व करके? माइनस वन, मतलब कि आप नॉर्थ वेस्ट में से माइनस वन कर दीजिए। यदि मैं नॉर्थ वेस्ट में से माइनस वन कर दूंगा तो क्या आएगा? वेस्ट। कैसे? जैसे कि आपने देखा था कि भाई नॉर्थ वेस्ट यहाँ पे होता है, यदि मैं इससे एक साइकिल पीछे जाऊंगा तो क्या आएगा यहाँ पे? वेस्ट। तो इसका आंसर क्या होगा? वेस्ट। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये आपके लिए इतना आसान हो जाएगा कि आप क्वेश्चन देखते साथ ही इन क्वेश्चन को कर देंगे। आपको ना डायग्राम बनाना है ना कुछ हिसाब किताब करना है। क्या करना है भैया, वो वेस्ट में खड़ा है, he turns 45 degree in clockwise direction, मतलब plus one, and then another 180 degree in same direction, मतलब कि क्लॉकवाइज direction में ही वो क्या गया है, 180 डिग्री गया है। 180 डिग्री मतलब कि plus four, and then 270 degree in anti clockwise direction, 270 degree anti clockwise मतलब कि माइनस का 6। तो हम इसे सॉल्व करेंगे, 5 माइनस सिक्स क्या आया, माइनस का 1। वेस्ट में था, माइनस वन कर देंगे तो क्या आएगा, साउथ वेस्ट। साउथ वेस्ट इसका आंसर। आइए आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन और देखते हैं।
A man is facing north west, he turns 90 degree in clockwise direction, मतलब प्लस टू गया, 180 degree in anti clockwise direction मतलब minus four, and then another 90 degree in same direction, मतलब 90 डिग्री कौन सी direction में गया, एंटी क्लॉकवाइज direction में, तो क्या आएगा माइनस का टू, टू से टू कट गया मतलब कि फोर, इसका आंसर क्या आया माइनस फोर, मतलब मेरे को 45 की चार साइकिल पीछे जाना होगा। यदि यहाँ पे आप समझ नहीं पा रहे हैं इसमें तो आप क्या कीजिए, ये यहाँ पे नॉर्थ वेस्ट आ गया, आपको चार साइकिल पीछे जाना है, एक दो तीन चार, तो क्या आ गया इसका आंसर। यहाँ पे क्या आता है साउथ ईस्ट, तो इसका आंसर आएगा साउथ ईस्ट। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब सीखते हैं concept number two. Concept number two क्या है। अब उसने सिंपल सिंपल क्वेश्चन पूछे थे कि भैया वो इतने इतने डिग्री मुड़ गया, अब बता दो कौन सी direction में खड़ा है। अब वो क्वेश्चन को थोड़ा घुमाएगा, वो बोलेगा कि वो नॉर्थ में गया, फिर ईस्ट में गया, फिर साउथ में गया या फिर वेस्ट में गया। आपको ये चीज़ याद कर लेनी है यहाँ पे, ये आने आगे वाले क्वेश्चन में बहुत काम आने वाली चीज़ है। आइए सीखते हैं ये चीज़ कैसे यूज़ होगी। एन ई एस डब्ल्यू, ऊपर से ही मैंने क्लॉकवाइज direction में स्टार्ट करा है इसको, नॉर्थ ईस्ट साउथ वेस्ट। आइए देखते हैं क्या कह रहा है। Rakesh starts walking straight towards east. Rakesh east में गया। After walking 75 metre he turns to the left. 75 metre चलने के बाद वो लेफ्ट में मुड़ गया। And walks 25 metre straight, 25 metre straight चला। Again he turns to the left, फिर वो लेफ्ट मुड़ा। Walk a distance of 40 metre straight, फिर 40 metre. Again he turns to the left and walk a distance 25 metre. How far is he from the starting point, कि वो अब स्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूर है। मैं जानता हूं दोस्तों आप इस क्वेश्चन को ज़रूर डायग्राम से ही करेंगे, करते आए होंगे, लेकिन अब आपको इन सब की ज़रूरत नहीं है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि आप ये याद कर लीजिए, क्या एन ई एस डब्ल्यू, ये बहुत काम की चीज़ है। क्या था भाई, ईस्ट में खड़ा था, ईस्ट में खड़ा कर दो।
75 मीटर ईस्ट में चला, ईस्ट के नीचे लिख दो 75 metre. He turns to the left, फिर ईस्ट से क्या मुड़ गया, लेफ्ट में मुड़ गया। कितना चला, 25 मीटर। ईस्ट का लेफ्ट कहाँ पर है, यहाँ पे है, मतलब यहाँ पे नॉर्थ के नीचे लिख दो 25 मीटर। उसके बाद क्या बोलता है, again he turns left and walk a distance 40 metre. अब नॉर्थ का लेफ्ट क्या है, वेस्ट, नॉर्थ का राइट क्या है, ईस्ट। यदि मैं वेस्ट की बात करूं, वेस्ट का लेफ्ट साउथ है, वेस्ट का राइट नॉर्थ है। तो भैया क्या गया, नॉर्थ से वो लेफ्ट में गया, कितना चला, 40 metre. Again he turns to the left and walk distance 25 metre. Again वो 25 मीटर गया, मतलब कि वेस्ट से लेफ्ट गया, यहाँ पे 25 मीटर। अब क्या करना है, यहाँ पे हमें एक ऑल्टरनेट लेना है, एक छोड़ के एक, ये वाला और ये वाला, इन दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। इन दोनों को क्या कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट। क्या आया यहाँ पे, जीरो। इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे, क्या आएगा हमारे पास, 35। यदि आपको इनिशियल डिस्टेंस निकालनी है तो क्या करना होगा, आपको स्क्वायर रूट जो यहाँ पे आए उसका स्क्वायर और इसका स्क्वायर, ज़ीरो का स्क्वायर प्लस 35 का स्क्वायर, क्या आया इसका आंसर, 35 मीटर। ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो इसका आंसर देखते हैं, 25, 50, 140, नन ऑफ दीज। इसका आंसर होगा नन ऑफ दीज। आइए एक बार और समझते हैं हमने क्या किया। हमने एन ई एस डब्ल्यू लिखा, उसने कहा पहले भैया ईस्ट में खड़ा था, ईस्ट में खड़ा कर दिया। ईस्ट कितना चला वो, 75 मीटर, ईस्ट में हमने 75 मीटर चला दिया। उसके बाद लेफ्ट मुड़ गया, 25 मीटर चला। ईस्ट के लेफ्ट में क्या है, नॉर्थ, इसमें क्या कितना चला, 25 मीटर। उसके बाद he turns left and walk a distance 40 metre, north से लेफ्ट में गया, 40 मीटर चला। उसके बाद फिर लेफ्ट हुआ, 25 मीटर गया। हमने इसे ऐसे लिख लिया। उसके बाद क्या करना है, ऑल्टरनेट का डिफरेंस निकालना है। ऑल्टरनेट का डिफरेंस, यहाँ पे 0 आया, यहाँ पे 35 डिग्री आया। उसके बाद जो भी यहाँ पे वैल्यू आए उनका स्क्वायर करके स्क्वायर रूट निकाल दीजिए, वही हमारा आंसर होगा।
आइए आगे बढ़ते हैं और एक और क्वेश्चन और देखते हैं, उससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। हमने पहले वो लिख लेना है, N E S W. Vinod walks 20 metre toward north. North में कितने मीटर गया? 20 metre. He turns left and walk 40 metre. North से लेफ्ट में गया, नॉर्थ से लेफ्ट मतलब वेस्ट में 40 metre. Again he turns left and walk 20 metre. यहाँ से फिर लेफ्ट गया, फिर यहाँ पे कितना चला? 20 metre. He moves 20 metre after turning to the right. Right में मुड़ने के बाद, यहाँ से राइट में मुड़ने के बाद कितना चला? 20 मीटर। यहाँ से राइट क्या होगा? ये इसका वेस्ट, तो यहाँ पे 20। How far is he from the initial original position? क्या करना है आपको, यहाँ 20 है, यहाँ 20 है, यहाँ पे इसका टोटल वैल्यू निकाल लीजिए, कितनी आएगी? 60। अब क्या करना है, यहाँ पे कुछ नहीं है, यहाँ पे हम 0 लिख लेते हैं। इन दोनों का डिफरेंस और इन दोनों का डिफरेंस यहाँ पे कितना आएगा, यहाँ पे 0, यहाँ पे 60। अब क्या करना है हमें, इनका स्क्वायर रूट, 0 का स्क्वायर प्लस 60 का स्क्वायर, आंसर क्या आ गया 60 मीटर। अब आपको समझ में आ गया होगा कैसे कैसे इसको करना है। आइए आगे बढ़ते हैं। Kuldeep start from his house toward west, लिख लेते हैं साथ साथ N E S W. After working a distance of 30 metre, 30 metre west में चल लिया भैया। ये again turn towards right and walk 20 metre. इसका राइट कहाँ पे आएगा? यहाँ पे। यहाँ पे कितना चला वो? 20 metre. He turn left and moving a distance of 10 metre. भैया फिर यहाँ से लेफ्ट मुड़ गया, कितना चला? 10। Turn to his left and walk 40 metre. यहाँ से लेफ्ट हुआ, कितना चला? 40 metre. Turn to the left and walk 5 metre. फिर लेफ्ट हुआ, फिर कितना चला? 5। Finally he turns to the left, finally he turns to the left, left मुड़ गया। In which direction is he walking now? अब वो कौन सी direction में चल रहा होगा? तो भाई लास्ट direction कहाँ पर आके रुकी हमारी? नॉर्थ में, तो उसका नॉर्थ ही आंसर होगा।
क्या करा हमने, सारी वैल्यू पुट कर ली। लास्ट लाइन पर उन्होंने क्या बोला, finally he turns to the left, east से लेफ्ट में गया। यदि वो यहाँ पे ये बोलता कि इनिशियल पोजीशन से बताइए, तो हम यहाँ पे डिफरेंस निकालते, उसका तरीका लगाते, वो मैं आपको अभी समझाऊंगा कैसे करना होता है। लेकिन उसने क्वेश्चन में इनिशियल नहीं बोला, उसने लास्ट में क्या बोला, भैया अब कौन सी direction में जा रहा है वो ये बता दीजिए। लास्ट direction में कौन सी थी वो, नॉर्थ थी। यदि वो यहाँ पे आपसे इनिशियल direction पूछ लेता तो कैसे करते, क्या करना है आपको, एन ई एस डब्ल्यू कितना गया, अगर वो हमसे इनिशियल direction पूछता तो 30 मीटर यहाँ पे गया, ही वॉक्ड राइट एंड 20 मीटर यहाँ पे, फिर लेफ्ट गया 10 मीटर यहाँ पे, लेफ्ट में 40 मीटर, फिर 5 मीटर। अगर वो मुझसे इनिशियल पूछता तो क्या आंसर होता है इसका, भाई ये इसका सम 40 हो गया, मैं ऑल्टरनेट निकालता 20 और इनका डिफरेंस 35। यहाँ पे direction कौन सी लिखनी होती है, जिसकी यहाँ पे क्या हो, मार्कर चेंज कर लेते हैं, वैल्यू ज़्यादा हो। इन दोनों के डिफरेंस में जिसकी वैल्यू ज़्यादा होती है उसको यहाँ लिखते हैं। इन दोनों में किस कौन सी वैल्यू ज़्यादा है, साउथ की, तो यहाँ पे 20 साउथ। इन दोनों में देखें तो इन दोनों में कौन सी वैल्यू ज़्यादा होगी, वेस्ट। तो इसका आंसर होता साउथ वेस्ट। यदि वो मुझसे इनिशियल से पूछता, मतलब ओरिजिनल पोजीशन में बता दीजिए भैया अब कौन सी direction में वो चल रहा है, तो वो कौन सी direction होती, साउथ वेस्ट direction होती। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, आगे और सीखते हैं। एक क्वेश्चन और देखिए, इसी बेसिस पे आपको और ज़्यादा क्लियर हो जाएगा यदि अब तक क्लियर नहीं हुआ है। मेरे को उम्मीद है अब तक आपको क्लियर हो जाना चाहिए।
क्या करना है, a man walks 1 kilometre towards east, east में 1 किलोमीटर गया, then he turns to the south and walk 5 kilometre. South में कितना गया, 5 kilometre. Again he turns to the east and walk 2 kilometre, फिर से ईस्ट में आ गया, 2 किलोमीटर चला। After this he turns to the north and walk 9 kilometre. North में कितना चला, 9 kilometre. How far is he from his starting point, starting point से कितना होगा। ये वैल्यू कितनी आई, 3। इन दोनों का डिफरेंस 4। यहाँ पे मैं 0 लिख लेता हूँ, मैं आपके लिए मार्कर चेंज कर लेता हूँ। मैं इसका और इसका डिफरेंस लूँगा तो कितना आएगा, 3। अब क्या करना होता है, स्क्वायर रूट 4 का स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर, क्या आया, 16 plus 9 25, 5 kilometre is the answer, 5 kilometre. इसका बी ऑप्शन सही होगा। समझ में आया? डिफरेंस निकालिए, उसके बाद स्क्वायर करके स्क्वायर रूट निकाल लीजिए, जो भी आंसर आएगा वही हमारा स्टार्टिंग पॉइंट से क्या होगी, डिस्टेंस होगी। आइए लास्ट कॉन्सेप्ट की ओर बढ़ते हैं। लास्ट कॉन्सेप्ट क्या है, कॉन्सेप्ट 3। आप ये तीनों कॉन्सेप्ट कर लीजिए, आपका direction में एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। आप जब इनकी प्रैक्टिस कर लेंगे, आपको टाइम क्वेश्चन जितना पढ़ने में लगेगा उतना ही टाइम आपको क्वेश्चन का सॉल्यूशन देने में लगेगा। अब वो आपसे क्या कहेगा, आपको वो direction दे देगा कि भाई इनिशियल direction में कुछ था, वो आपको इनिशियल direction वो अब नहीं बताएगा। क्या कह देगा, इनिशियल direction में था, उसके बाद राइट गया, फिर लेफ्ट गया, फिर राइट गया, अब कोई सी direction दे देगा, बोल देगा नॉर्थ में आ गया। तो आपको क्या करना है, जितने भी राइट और लेफ्ट के पेयर बने उन सभी को काट दीजिए और जो यहाँ पे बचे उसका अपोजिट लीजिए। यदि यहाँ पे राइट है तो लेफ्ट लीजिए, यदि यहाँ पे लेफ्ट बचता तो उसका हम क्या लेते, राइट लेते। अब क्या करना है, मेरे को नॉर्थ से लेफ्ट जाना है। नॉर्थ से अगर मैं लेफ्ट जाऊँगा तो क्या आएगा, वेस्ट, उसका वेस्ट आंसर होगा। चलिए आइए क्वेश्चन देखते हैं, उनसे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा।
क्या कह रहा है, एक a man walks straight 100 metre, turn to his right and walk 75 metre. एक मैन सीधा चला 100 मीटर, किस direction में चला होगा उसका मेरे को पता नहीं है। उसके बाद वो राइट मुड़ गया, कितना चला, 75 metre. Again he turns right and walk 100 metre. Again दोबारा से राइट मुड़ा, कितना चला, 100 metre. Last he turns his left and walk 25 metre. Last में लेफ्ट मुड़ कितना चला, 25 metre. If now he is walking in north direction, यदि वो फाइनल कौन से direction चल रहा है, नॉर्थ में चल रहा है, then find which direction he started. तो बताइए कि वो उसने किस direction से स्टार्ट किया था। यहाँ पे मेरे को न्यूमेरिकल वैल्यू का कुछ नहीं करना है, हमारे लिए ये यूजलेस है। हमने क्या करना है, ऊपर कोई इनिशियल direction होगी हमें पता नहीं, उसके बाद क्या गया, राइट गया, हमने यहाँ पे राइट लिख दिया, फिर राइट गया, फिर हमने यहाँ पे राइट लिख दिया, उसके बाद हमने देखा लेफ्ट गया, लेफ्ट लिख दिया, उसके बाद बोल रहा भैया कहाँ पे आ गया वो, नॉर्थ में आ गया, नॉर्थ। क्या करना है हमें, लेफ्ट राइट के पेयर काटने हैं और जो यहाँ पे हो उसका उल्टा लेना है, तो राइट का उल्टा लेफ्ट। यदि मैं नॉर्थ से लेफ्ट में जाऊँ तो क्या आएगा मेरा, वेस्ट, जो कि इसका सही आंसर है। आपको इसमें ये छाटने हैं, राइट कितने हैं लेफ्ट कितने हैं। राइट दो बार है, आर आर दो बार लिख दीजिए, एल एक बार है, एल एक बार लिख दीजिए, राइट और लेफ्ट को काट दीजिए, बचे हुए का अपोजिट लिखिए और जो फाइनल direction दे रखी है उससे चले जाइए उस direction में, आपका आंसर मिल जाएगा। आइए लास्ट क्वेश्चन और देखते हैं। गोपाल वॉक्स 10 किलोमीटर, भाई किसी direction में 10 किलोमीटर चला होगा, देन टर्न्स राइट, उसके बाद राइट मुड़ गया, and walk 20 kilometre, then turns right again, फिर से राइट मुड़ गया, and walk 15 kilometre then turns left, 15 kilometre चलने के बाद फिर से वो लेफ्ट मुड़ गया, and walk 10 kilometre. If currently he is facing east direction, यदि वो अभी ईस्ट direction में है तो बताइए in which he started his journey, उसने अपनी जर्नी किस direction से स्टार्ट की थी। तो हमने क्या देखा, राइट राइट करंटली, फिर राइट, फिर से R, and then walks and turn left left. उसके बाद बोल रहा है भैया वो कहाँ पे आ गया, ईस्ट में आ गया।
क्या करना है, राइट लेफ्ट का पैर काटिए, इसका उल्टा क्या होता है, लेफ्ट। यदि मैं ईस्ट से लेफ्ट में जाऊंगा तो क्या आएगा, नॉर्थ। तो इसका आंसर क्या होगा, नॉर्थ। दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप इन तीनों की कॉन्सेप्ट की प्रैक्टिस के लिए कर लीजिए, मैं आपको pdf प्रोवाइड करा दूंगा और वो हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे आपको, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया है, आप वहां जाके उसकी pdf ले सकते हैं। यदि आपको कोई भी डाउट है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो like comment and share ज़रूर करें। And thanks for watching.